हेलो फ्रेंट्स अगर आप मेरे चैनल पे नहीं तो आप मेरे चैनल टैलेंट दीवा को सब्सक्राइब कर लिजे यह एपसलूटली प्री है और उसी के पाद जो बैल आइकन है इसको प्रेस कर दिजे ताकि आने वाले सारे नोटिफिकेशन आपको मिल जाए हेलो फ्रेंट्स आज मैं इस वीडियो में यह मैंने जोंसो से एक यालो कलर का लेंगा ओर्डर किया जो मुझे रिसीब हो गया मैं इसी का आज वीडियो बताऊंगे आपको तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो प्रेंट्स यह इस तरह से लेंगा है बहुत सुन्दर सा यसे कि आप चलिए मैं इसको ओपन करके दिखाती हूं कि यह लेंगा कैसा आए इस तरह से लेंगा है और जो इसका प्राइस था यह 2590 रुपीज का था तो चलिए प्रेंट्स मैं दिखाती हूं कि यह कैसा है तो यहां वेस्टलाइन पे इस तरह से तो पूरे ही लहंगे में इस तरह से लिए और उस पर गोल्डेन थ्रेट से एम्रोइडी की गई है जो की बहुत सुन्दा लग रही है यह देखिए और उसके बाद पूरे ही लहंगे पेपरेंट्स रेड और सिलवर कलर से एम्रोइडी की गई है और स्विकेंस का सिलवर कलर का वर्क भी दिया गया है तो पूरे ही लहंगे में इस तरह से एम्रोइडी दी गई है जैसे कि आप देखने रेड कलर के पूल बने है है और उसके बाद पूरे में embryoidy की गई है तो ये पीले करर का है ये बोहत सुन्दर लग रहा है येलो पर रेड कलर्ब की गई है उस करण ये बहुत सुन्दर लग रहा है और जो रेड कलर के यहां यह प्लेट्स बनी हुई है तो यह कलीदार लहंगा है और यह जो प्लेट्स है यह 14 प्लेट्स इसमें डाली गई है तो यह जिसकी करन बहुत सुन्दर लग रहा है और इसका लहंगे का जो फैबरिक है फ्रेंट्स यह सिल्क में है इसका यह सिल्क फैबरिक है काफी को अराम को ये आ जाए अगा अरnd यहाइड जैसा की अच्छा है जासा कि आप देख्याय प्राइब थे यहां पर यह चाइर नेट का इस तरह कुझा इस तरह यह इसार शा को श्चुर्च नियर रहे रहर हुआ इस तरह इस धार से संटुल मेटेरियल का इनर दीया गया अडिया है पेडय कि घड़ कि एक हाल — यूव भी तैप के सबसाइज अ पर ये बाल्डव। तो यह इस तरह से और भी आएंद जो लेहंगे की लेंथ है यह 5, 6 और 5, 7, 8 तक की गल्स को अराम से आ जाएगा और अब मैं इसका टॉप दिखाती हूँ आपको और फ्रेंट्स यह इसका रेड कलर का टॉप है और टॉप का जो फैबरिक है यह बैंगलोरी सिर्क पर है राउंड नेक है और इस तरह से इसमें रेड पे सलवर आसके यह वी पैर पर यह ऑद है कि अचैने को शनदम है यह वी आप देख रहे दो तो स्लीव में रएड की गई हैं और लेंथ वाइस भी काफी अच्छा इसमें फैब्रिक दिया गया है तो एक्स एक्सल वालों को अराम से यह ब्लाउस बन जाएगा और पैंगलोरी सिल्क पर है और इसका जो फैब्रिक है काफी अच्छा है काफी शाइनिंग है बट आपको इनर इसमें लगवाना पड़ेग अजिक अधर वाइस इसका अगर आप तक्विज का थे तो बहुत ही सुंदर लग रहा है रेड कलर का बहुत प्यारा लग रहा है पूरे में अलों एंब्रोइडरी है फ्रॉंट में एंब्रोइडरी है अंग श्रुपता पीले अच्छा पर है और व्यूंट का रहा है और आप देख रहे हैं पूरे ही डूपट्टे में शिल्वर स्विकंस का दिया गया है चोटे-शोटे स्विकंस बग दिया है और चारो तरब से यह वैलवट का बॉडर लगाया गया है और वैलवट के बॉडर पर इस तरह से अम्रोइडी की गई है तो यह इसका डूपट्टा बहुत सुन्दा लग रहा है कॉंबिनेशन येलो और मेरून कलर का कॉंबिनेशन का अच्छा लग रहा है और 2.25 मीटर का यह डूपट्टा है और इसका भी फैब्रिक बहुत ही सुन्दर है तो प्रेंस ओवरॉल यह लहंगा मुझे बहुत अच्छा लगा धाई-जार में बहुत ही अच्छा लेंगा है यह तो तीनो ही बहुत ही अच्छा भी यूज किया गया है और जैसे कि आप इसका अच्छी तरहीदा की गई है और वेडिंग के परपस से यह लहंगा बहुत ही परफेक्ट है अगर आप किसी क्या शादी में जा रहा है या आपकी शादी होने वाली तो उस परपस से काफी अच्छा है दूसरी बात इसमें ये काफी अच्छी कि इसमें कैंकन लगा है तो आपको अलग से कैंकन भी लगवानी पड़ेगी अच्छा इसमें लेडी फ्लेयर 4 मिटर का प्लेयर और ये लगा तो बहुत अच्छा पहनने पर आएगा और मुझी ये लेका प्रेंट्स काफी अच्छा लगा ठाई हो जागे कर सकते हैं इसमें कैंकन लगा है तो ये लहगा थोड़ा सा हेविय है अच्छा बहुत चुंदा लगा रहा है काफी वाइबरेंट कलर यूस किया गा है येलो है डाक लेड तो काफी अच्छा पालर कॉम्इनेशन यूस किया गा है अब लेंगा बहुत अच्छा लगा थे एगर आप काड़ा है gila मैं इतना ऐप परशित्ता मेल कर सकते हैं और अदू आप से इस्थरूर लें तो आपको आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को जरो किसे आप सब्सक्राइब करिए थैंस वागाचिए